Hi guys so welcome back to another video I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट थर्टीन अप्रैल। आज अपडेट आया है कल का। सो, आज ऊपर गया है portfolio या नीचे गया है मैं आपको आगे बताऊँगा। उससे पहले गाइस आज मैं आपको एक सेकंड अपडेट दूँगा गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग वापस से होने वाला है। सेकंड Stress Test रिपोर्ट अब रिवील होगी एक एक करके। तो अभी फ़िलहाल सबसे पहला फंड जो एक मैंने आर्टिकल पढ़ा है वो पढ़ा है मैंने क्वांट का। तो क्वांट ने अपना किया है Stress Test रिपोर्ट का। तो मैं आगे आपको आर्टिकल में बताऊँगा कि कितना 50 परसेंट और 25 परसेंट लिक्विडेट करने में कितना टाइम लगेगा। और गाइज क्या ये लास्ट Stress Test से बेटर किया है रिपोर्ट क्वांट ने या ख़राब किया है, वो भी आगे बताऊँगा। तो पूरी वीडियो देखना एंड तक। बाकी third update as usual guys मैं आपको इसके रिलेटेड दूँगा यूट्यूब इनकम के रिलेटेड। सो कितना आज का डे रिटर्न आया है और अप्रैल का मंथ कब तक कितना हो गया वो सारा आपको अपडेट दूँगा आगे। और बाकी गाइज जो लोग चैनल पे न्यू आए हैं सबसे पहली बार चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो। मैं ऐसे ही डेली बेस पे mutual fund रिलेटेड आपको मैं अपडेट देते रहता हूँ गाइस, कितना अप जाता है डाउन जाता है, जब मार्केट में क्रैश हो रहा है तो मैं एवरी डे बेस पे अपडेट देता हूँ। तो आपको लॉन्ग टर्म पे जो mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनको एक वोलेटिलिटी कंपाउंडिंग प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, लॉन्ग टर्म पे कितना रिस्की है, अच्छा है, ओवरऑल आपको you know guys investment का एक आइडिया आता है, ये मुझे ऐसा लगता है। बाकी डेफिनेटली आप चैनल पे सब्सक्राइब रहोगे लॉन्ग टर्म पे कुछ ना कुछ तो आपको हेल्प होगा या आइडिया मिलेगा। और गाइज अब बात करते हैं आज किस तरीके का ऊपर गया मार्केट या नीचे गया है। तो अब मैं आपको बताता हूँ गाइज, फिलहाल आपको क्या लगता है ऊपर गया कि नहीं गया होगा? आ, वैसे देखने जाए तो आज थोड़ा सा गिरा है, three thousand eight hundred and eighty one rupees के अराउंड zero point four one percent. अभी आप देखेंगे तो करंट वैल्यू portfolio की nine lakh forty seven thousand nine hundred and ninety two हो चुकी है। अब रिटर्न सेवनटीन परसेंट से जो ऊपर गया था वो गिर के six point sixteen point eight five percent हो चुका है। बट ये तो चलते रहेगा, अब ऊपर नीचे ऊपर नीचे। बाकी आपको इस चीज़ से इतना पैनिक नहीं होना है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो थोड़ा अपना लॉन्ग टर्म होल्ड करके रखो। और वैसे मैंने आज डेढ़ सौ रुपया डाला हूँ, <laughs> ज़्यादा नहीं डाला हूँ बट डाला हूँ, सोचा पड़ा था तो मैंने सोचा डाल देता हूँ। और फिलहाल गाइज मैंने स्टॉक्स में भी डाला है तो वो वाले वीडियो भी देख लेना। स्टॉक्स का भी मैं वीडियो डाल रहा हूँ, वो भी मैं जैसे जैसे अपडेट में उसका डालते रहूँगा जितना होगा मुझसे। और गाइज आप इंडिविजुअली देखेंगे किसने कैसा परफॉर्म किया है। तो निपॉन इंडिया स्मॉल कैप ने आ, ये रिटर्न में भी मेरे को देखता हूँ मैं जब भी सबसे ज़्यादा ही देता है, लॉस में भी कभी-कभी सबसे ज़्यादा ही देता है। बट एनी which वे आज का देखेंगे तो माइनस में देखेंगे तो कितना गया सबसे ज़्यादा निपॉन का गया है zero point four five percent, one thousand six hundred and ninety two के अराउंड। कोटक का गया है minus zero point two six, minus nine fifty five rupees के अराउंड। और एक्सिस स्मॉल कैप का गया है minus One thousand two hundred and twenty two hundred and thirty three rupees के अराउंड ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट के अराउंड गया है। तो ओवरऑल ठीक है, ज़्यादा बड़ा डाउन नहीं है बट अब देखते हैं आगे ये ऊपर जाए या नीचे जाए, जो भी रहेगा मैं आपको डेली बेस पे तो अपडेट कर रहा हूँ। सो जो भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं आप लोग सब्सक्राइब कर लो। गाइज अब बात करते हैं आर्टिकल के बारे में जो मैं आपसे आज शेयर करूंगा। So guys second stress test result, अब आज बात करेंगे क्वांट स्मॉल कैप फंड का लिक्विडिटी पोजीशन इसका इम्प्रूव हुआ है गाइस, और वो कि कैसा इम्प्रूव हुआ है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बाकी आप देखेंगे गाइस तो जो मैंने आपको लास्ट एक आर्टिकल शेयर किया था, mutual fund रिलेटेड न्यूज़ ही शेयर किया था मैंने लास्ट वीडियो में किया था या उससे पहले वाले वीडियो में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि मार्च में after first time in thirty months में आउटफ्लो आया है स्मॉल कैप में। बट आप क्वांट स्मॉल कैप का देखेंगे तो हाईएस्ट इनफ्लो था एट 156 करोड़ का ड्यूरिंग मार्च। ठीक है गाइस, तो ये एक थोड़ा सा पॉजिटिव न्यूज़ है क्वांट स्मॉल कैप के लिए। uh, ये फंड को लेके ना गाइस मुझे बहुत बार कमेंट्स आते हैं, भाई क्यों नहीं लिया, क्यों नहीं लिया। मैंने इसका आंसर हज़ार बार दे चुका हूँ मेरे ख्याल से, मैंने क्यों नहीं लिया था। तो बट अभी आप देखेंगे गाइस तो ये क्वांट स्मॉल कैप तो डेफिनेटली लाइक अभी क्या बोले, रिटर्न के मामले में भी अच्छा ही परफॉर्म कर रहा है। और बाकी इन्वेस्टमेंट कोई रिकमेंडेशन नहीं है गाइस, मैं जो भी देता हूँ आपको एजुकेशनल पर्पस के लिए देता हूँ। रिसर्च इन्वेस्टमेंट जो भी है वो स्टॉक हो या mutual fund हो, आपको अपने लेवल पे खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके खुद से करना है। तो हमेशा ये याद रख लेना कि ये बड़ा Disclaimer होता है मेरे साइड से। बाकी आप देखेंगे guys quant small cap fund का एक आ, अभी आप देखो गाइस ये स्कीम में ना लास्ट जो फर्स्ट टेस्ट का रिपोर्ट आया था Stress Test का क्वांट का, उसमें 50% लिक्विडेट करने में इनको लगता था 22 दिन, जो कि अब 20 दिन लगता है। तो थोड़ा इंप्रूव हुआ है गाइस, ठीक है। और अगर मैं आगे और बताऊं आपको कौन इसका एयूएम अभी फिलहाल जो लास्ट आर्टिकल के हिसाब से जो अपडेट दिया है वो एयूएम है 17,349 के करोड़ के अराउंड। तो अगर आप गाइस देखेंगे 25% को कितना टाइम लगता है, 25% लिक्विडेट करने में जो लास्ट फर्स्ट रिपोर्ट आया था Stress Test, Stress Test का क्वांट का, उसमें लगता था 11 दिन, अब जो कि थोड़ा इंप्रूव होके 10 दिन लगेगा 25% लिक्विडेट करने में। तो ये भी अगेन इंप्रूव हुआ ही है थोड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं बट थोड़ा तो इंप्रूव हुआ ही है। और आर्टिकल के हिसाब से देखेंगे तो Quant mutual fund is among the first fund house to disclose their result. Return भी अच्छा दे रहा है, लिक्विडेट भी थोड़ा सेकंड Stress Test पे भी इंप्रूव किया है लास्ट टेस्ट के कंपेयर में। ओवरऑल आप लोग मेरे को कमेंट में बताओ गाइस, आप लोग डेफिनेटली मैं बहुत श्योर हूँ बहुत लोग कर रहे होंगे इसमें इन्वेस्टमेंट ये वाले फंड में, बट फिर भी आप लोग मेरे को बताओ कमेंट में गाइस कि आ, कितने लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और आप लोग को अब तक कितना टाइम हो गया और कितना रिटर्न्स मिला है परसेंटेज में, ये आप बताएँगे तो डेफिनेटली सबको एक आइडिया मिलेगा। चलो गाइस थोड़ा चैनल का भी रिव्यू कर लेते हैं। अब टोटल सब्सक्राइबर हो गए गाइस 2608। सो गाइस ऐसे ही आपका सपोर्ट दिखाते रहो गाइस। और, और गाइस इतना तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आपसे कि इतना सपोर्ट तो आप मुझे दिखाओ। बाकी जो लोग चैनल पे वीडियो यहाँ तक देख चुके हैं और पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पे कुछ ना कुछ तो आपको लाइक आइडिया मिलते रहेगा चैनल से। और बाकी गाइज आज का मैं आपको दिखाता हूँ कितना इनकम आया है यूट्यूब का डे का और अब तक का अप्रैल मंथ का। चलो गाइज जो लास्ट अपडेट आया है वो आया है मुझे अराउंड इलेवेंथ अप्रैल का। तो इलेवेंथ अप्रैल का जो लास्ट अपडेट आया है 1.68 डॉलर आया है वन डे का। बाकी अप्रैल का देखेंगे अब तक तो अप्रैल का मैं अब तक हो चुका है 14.34 डॉलर। तो इसको भी आप करंट रुपीस के हिसाब से अभी क्या चल रहा है उसमें कन्वर्ट कर लेना। बाकी गाइस कमेंट में मुझे बताओ कि ये जो डेली इनकम डालता हूँ और ये भी आपको कुछ आइडिया दे रहा है या जस्ट आप देखते हो और देख के साइड कर देते हो। जो भी है जेन्युइन फीडबैक देना। इन्होंने कमेंट किया भाई अपना तो सीधा फंडा है स्टॉक्स में तो 10 से 15% आया उसको बेच दो और निकालो और दूसरा स्टॉक खरीद लो। आ, भाई पवन आ, यार ये तो बात ठीक है, मतलब चूंकि आपके लिए ये स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है। बाकी अगेन हर किसी का स्टॉक्स में अलग तरीके का स्ट्रैटेजी होता है, कोई शॉर्ट टर्म के लिए करता है, कोई लॉन्ग टर्म के लिए करता है, कोई पेनी स्टॉक खरीदता है, बहुत सारी चीज़ें यार स्टॉक्स में सीरियसली बोलूँ तो आपको बहुत दिमाग लगाना पड़ता है। लेकिन हाँ, आपने अच्छे से एक बार कुछ स्टॉक्स लाइक you know एक कर लिए शॉर्ट लिस्ट और आप उसमें लॉन्ग टर्म पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या लमसम की हो या जब भी मार्केट में उसके स्टॉक्स में करेक्शन आया है शेयर प्राइस पे आपने उसको परचेज किया है, तो ओवरऑल you know stocks में भी mutual fund से अच्छा रिटर्न आ जाता है। बट अगेन रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, तो हमेशा याद रखना mutual fund में फिर भी आपका, आपका सिर्फ एक बार मेहनत होता है कि अच्छा एक फंड mutual fund हाउस चुनने का, उसके बाद उसमें जो बैठे मैनेजर्स हैं फंड मैनेजर, वो आपके लिए आपके पैसों का काम कर रहे होंगे, किसमें लगाना है, क्या लगाना है, फलाना ढिमकाना जो भी है। आपका सिर्फ उसके बाद एक काम होता है कि एक गोल होने के बाद आपका सिर्फ आप अपना इन्वेस्टमेंट करते रहो। बट स्टॉक्स में लॉस होने का बहुत चांस होता है as compare to mutual fund, but rewards भी वहाँ ज़्यादा ही होता है। तो इसीलिए होना चाहिए, दोनों में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, बट अगेन कंफर्ट किसका किसमें है वो आपको चूज़ करना चाहिए। मुझे तो दोनों, अब मैं कर रहा हूँ तो मैंने mutual fund में भी डाला हूँ तो थोड़ा स्टॉक्स में भी डालूंगा। अब कितना डालूंगा क्या डालूंगा, जैसे जैसे मुझे जो कॉन्फिडेंस आते जाएगा मैं उतना डालते जाऊंगा। तो आगे वो मैं वो भी मैं उसके लिए भी एक अलग वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोग वो भी वीडियो देखते रहो मेरा, उसमें भी मैं डेली अपडेट्स देते रहूँगा जब जब आते रहेगा, ठीक है। जितना हो सके उतना मैं अपडेट दूंगा उसमें। चलो गाइज फिर वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, और आप लोग गाइज चैनल को ऐसे सपोर्ट दिखाओ, Instagram, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर करो। और हमेशा मैं जैसे बोलता हूँ गाइस, आप लोग अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो। Bye and take care.